तो ये सारे क्वेश्चंस भाई आपके दिमाग में भी होंगे। एनुअल हमारी टर्नओवर अप्रोक्सीमेटली फाइव सी आर पाँच करोड़ के आसपास है। जीरो से स्टार्ट किया जिसका कुछ भी नॉलेज नहीं था, 59 lakh rupees only from web stories learn कर सकते हैं। दस हजार से आप भी दस लाख पे जा सकते हैं भाई। टेन थाउजेंड टू टेन लाख की जो जर्नी है वो आप भी जी सकते हैं। सो, नमस्ते दोस्तों, भाई एक बार फिर से आपका स्वागत है चैनल पे। सबसे पहले तो भाई आपसे माफी मांगना चाहूंगा कि काफी दिन से वीडियो नहीं आई चैनल पे। वो रीजन ये था, पहले तो भाई मैं ट्रैवल कर रहा था, ट्रैवल करने के बाद फिर मैं थोड़ा सा हो गया था बीमार, फीवर फीवर होने की वजह से वीडियो नहीं बना पाए। एक हफ्ते के आसपास रिकवरी में टाइम लगा। तो भाई आज का वीडियो बहुत स्पेशल होने वाला है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो है। आज का वीडियो हम एक ऐसे टॉपिक पे बात करने वाले हैं जो आपको जानना बहुत जरूरी है। भाई सोशल मीडिया पे जब भी हम आते हैं, कोई भी कंटेंट देखते हैं, इन्फ्लुएंस होना हमारा लाजमी होता है, बहुत जरूरी होता है। आप आज मेरे साथ अगर कनेक्टेड हैं, आज आप मेरा वीडियो देख रहे हैं, आज आप मेरी यूट्यूब फैमिली के मेंबर हैं, आज हम लोग मोर देन ट्वेल्व थाउजेंड हैं। पिछले चार पांच छह महीने के अंदर जो ट्वेल्व थाउजेंड बारह हजार लोग मेरे साथ एसोसिएटेड हैं, उसके पीछे क्या रीजन है भाई? आप मेरे से क्यों एसोसिएटेड हैं? जो भी बात मैं बोल रहा हूं, जो भी बात मैं कह रहा हूं, आप मेरी बात पे ट्रस्ट क्यों करें? जो भी हमने वीडियोस डाली अभी तक, जो भी जर्नी शेयर करी, एक बार उसको भूल जाते हैं। आप मेरे से क्यों कनेक्ट हुए, क्या रीजन था, उसके पीछे क्या लॉजिक्स थे? क्या खाली सिर्फ मनी मेकिंग का हमने एक टैगलाइन डाल दिया, मनी मेकिंग से रिलेटेड एक थंबनेल डाल दिया और सीधा आप कनेक्ट हो गए मेरे साथ, क्या सिर्फ वही रीजन था? क्या आज के टाइम पे किसी दूसरे पे ट्रस्ट करने के लिए हमें क्या क्या चीजें जाननी चाहिए, क्या चीजें हमें पहले से चेक करनी चाहिए, या खाली सिर्फ एक थंबनेल ही हमारी जिंदगी बदल सकता है? तो ये सारे क्वेश्चंस भाई आपके दिमाग में भी होंगे। तो भाई आज का टॉपिक, जो आज का टाइटल है, Who I Am, मैं कौन हूं भाई। आपने थंबनेल तो देख लिया, मैं कौन हूं, आप मेरी बात पे क्यों विश्वास कर रहे हैं, आप मेरे साथ क्यों जुड़े हैं? जो चीज मैं आपको बता रहा हूं, जो चीज मैं सिखा रहा हूं, उसमें कितना ट्रुथ है, कितनी सच्चाई है। मैं आज यहाँ पे इस कुर्सी पे बैठ के कैमरा उठाया, वीडियो बना दी और डाल दी, इतने सारे लोग मेरे से कनेक्ट हो गए, भाई उसके पीछे क्या रीजन है, क्यों आप मेरे पे ट्रस्ट करें? कुछ तो लॉजिक होना चाहिए ना। आप मुझे देख रहे हैं, आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगा, देख रहे हैं, पर देखने के बाद उसको इंप्लीमेंट क्यों करें आप? पहले आप मेरे बारे में जानें। आज का वीडियो हम पहले स्पेशल इसीलिए कर रहे हैं कि भाई वो जानना बहुत जरूरी है। आज के दिन हम देखते हैं, यूट्यूब पे भी देखते हैं, हम टेलीग्राम पे भी देखते हैं, भर भर के कंटेंट आ रहा है, भर भर के लोग धड़ाधड़, जिनको ए बी सी डी नहीं पता वो भी डाल रहे हैं, जो अच्छे लोग हैं वो भी डाल रहे हैं, बट भीड़ में खिचड़ी बन चुकी है भाई। उसमें ओरिजिनलिटी का पता लगाना आज के दिन बहुत ज्यादा टफ है। वो टफ क्यों है? क्योंकि कंटेंट की बाढ़ आ गई है। हर बंदे को लगता है कि बस कुछ भी डाल दूंगा तो मैं अर्न कर लूंगा। तो भाई अर्न तो कर लोगे, बट जो आपको सिखा रहा है, जो आपको बता रहा है, क्या उसके बारे में आपको मालूम है? जो आपको बता रहा है, जो आपको आपके कैरियर में गाइडेंस दे रहा है, जिसको देख के आप ग्रो करना चाह रहे हो, उसके पास वो कैपेबिलिटी है भी है या नहीं है। मेरे भी एक दो पॉडकास्ट आए हैं, सतीश भाई ने पॉडकास्ट किया, अभिषेक के चैनल पे भी पॉडकास्ट आया, बाकी भी पॉडकास्ट की कुछ रिक्वेस्ट पेंडिंग पड़ी हुई है। बट उस पे जाने से पहले भाई आप जो जो ट्वेल्व थाउजेंड लोग मेरे साथ जुड़े हैं, जो भी लोग मेरे पे ट्रस्ट करते हैं, उनके ट्रस्ट को फुलफिल करने के लिए आज जो भी उनके क्वेश्चंस थे उनको पहले क्लियर करना बहुत जरूरी है। हमारी एक नेक्स्ट वीडियो इनलाइन थी कंटेंट राइटिंग पे, उसको हमने रीशेड्यूल किया है। सोचा कि उससे पहले ये इंपॉर्टेंट वीडियो डालना बहुत जरूरी है, आप लोगों को मेरे बारे में जानना बहुत जरूरी है। आज अगर मैं यहाँ पे बैठा हूँ तो भाई मैं क्यों बैठा हूँ, क्या रीजन है, मैं कौन हूँ, मैं ऐसा क्या हूँ जो आप मेरे ऊपर ट्रस्ट करो। भाई इतने सारे लोग हैं, किसी किसी पे भी तो ट्रस्ट कर सकते हो, ऐसा क्या मैं स्पेशल कर रहा हूँ जो मेरे पे ट्रस्ट करो। आज इस जर्नी को हम स्टार्ट करते हैं बिल्कुल स्क्रैप से, जीरो से। जीरो से क्यों? उसका रीजन है, जब तक वो जर्नी आप नहीं पता करोगे तब तक आपको मैं एक तरह से मिसगाइड कर रहा हूं। वो जर्नी देखने के बाद आप मेरे को फॉलो करें, मेरे पे ट्रस्ट करें, मेरा कंटेंट फॉलो करें, मेरी गाइडेंस लें, उसके बाद वर्क करें, तब मेरा भी ट्रस्ट बनेगा, आपका भी ट्रस्ट बनेगा। और उस ट्रस्ट को बिल्ड करने के लिए आज ये जर्नी स्टार्ट करना बहुत जरूरी है। तो चलो भाई आज करते हैं रीस्टार्ट। रीस्टार्ट करने का पर्पस ये है कि बहुत सारे लोगों के डाउट्स होते थे, कोई बोलता था यूएसडी डॉलर नहीं है, जमैकन डॉलर है भाई, कोई कुछ कहता था भाई ये तो बेवकूफ बना रहा है, पागल बना रहा है, तो सारे लोगों को भी आंसर कर देते हैं। तो भाई ये जर्नी स्टार्ट होती है। आपको मैं बताता हूँ मैं कौन हूँ। पहले तो भाई मैं एक middle lower middle class family में जन्मा एक इंसान हूँ जिसने अपना कैरियर, आईटी का कैरियर, मेरे फादर साहब गवर्नमेंट जॉब में थे, गवर्नमेंट एम्प्लॉय थे, वो फायर ऑफिसर थे, फायर सेफ्टी डिपार्टमेंट में थे, हरियाणा गवर्नमेंट के फायर सेफ्टी डिपार्टमेंट में थे। उनके साथ साथ हमारी स्कूलिंग हुई भाई, नॉर्मल स्कूल से हमने स्कूलिंग की, ग्रेजुएशन की, हमने अपनी स्टडीज कंप्लीट की। उसके बाद हमने कंप्यूटर में डिप्लोमा किया, उसके बाद भाई कंप्यूटर का एक कीड़ा जगा, उसके बाद हमने सोचा कि क्यों ना कंप्यूटर में ही अपना करियर बनाया जाए। पहले एजुकेशन के लिए दौड़ लगा रहे थे, फिर सोचा कि साथ के साथ कंप्यूटर में भी स्टार्ट करते हैं। ये मैं बात कर रहा हूँ 2002 की। 2001 में मैंने अपने स्टडीज कंप्लीट की थी, मैंने मास्टर्स के लिए स्टार्ट कर दिया था, मैंने एडमिशन ले लिया था यूनिवर्सिटी में, गुरु जम्भेश्वर यूनिवर्सिटी में। बट स्टिल मेरे दिमाग में वो कंप्यूटर का कीड़ा था, तो मैंने साथ के साथ एक डिप्लोमा कोर्स में, हरियाणा गवर्नमेंट के डिप्लोमा कोर्स में, हार्ट्रॉन के डिप्लोमा कोर्स में एडमिशन लिया। वहां से अपनी जर्नी स्टार्ट की, वहां से मेरा इंटरेस्ट और बढ़ा। फादर साहब की ट्रांसफर हो जाती है, आपको पता है गवर्नमेंट जॉब में जहाँ पे फैमिली शिफ्ट हो जाती है, साथ साथ हमें जाना पड़ता है, तो भाई मैं भी शिफ्ट हो गया। मेरा कोर्स कंप्लीट हो चुका था तब तक। आते ही मैंने एक इंटरव्यू दिया, फादर साहब के रेफरेंस से एक छोटी सी कंपनी प्रॉम्प्ट इन्फोटेक करके एक कंपनी होती थी चंडीगढ़ के अंदर, जहाँ पे मेरा सिलेक्शन हुआ। वो इंटरव्यू के बेस पे तो मैं नहीं मानता हुआ होगा, एक डिप्लोमा था मेरे पास, बट हाँ यस फादर साहब के रेफरेंस से जरूर हो गया। मैं वहां जाता हूँ डिप्लोमा कोर्स के बेस पे और मेरा वहाँ ज्वाइनिंग हो जाता है। और मेरी जो फर्स्ट सैलरी थी भाई वन थाउजेंड थी, टू थाउजेंड थ्री की मैं बात कर रहा हूँ, टू थाउजेंड थ्री की मैं ये जर्नी की स्टार्ट कर रहा हूँ। इसके सारे पेपर्स मेरे पास आज के दिन भी अवेलेबल हैं। मैंने स्क्रीन पे अपना लिंक्डइन अकाउंट भी खोला हुआ है जो बाई चांस रिकवर हो चुका है वापस। तो भाई वहां पे मैंने as an desktop engineer join किया था और उस कंपनी का नाम था प्रॉम्प्ट इन्फोटेक। प्रॉम्प्ट इन्फोटेक जो कंपनी थी अप्रैल 2003 में भाई आप स्क्रीन पे भी देख सकते हो। तो मैंने स्टार्ट किया वहां पे अपना career as an desktop engineer. तो भाई जो मेरी जॉब प्रोफाइल थी वहां पे मैंने कहा था कि मैं एप्लीकेशंस में जाना चाहता हूँ, एप्लीकेशन डेवलपमेंट से रिलेटेड कुछ करना चाहता हूँ, कुछ सीखना चाहता हूँ। तो बट उन्होंने मेरे को हार्डवेयर प्रोफाइल में डाल दिया, हार्डवेयर कम एप्लीकेशन सपोर्ट में डाल दिया। तो भाई आप सोच सकते हो उस लेवल पे कैरियर शुरू करना जहां पे मेरे को फर्स्ट सैलरी वन थाउजेंड रुपीज मिली भाई, और मैंने वो जॉब छोड़ी नहीं, मैंने सीखा। एप्लीकेशन के इश्यूज जहां आते वो भी मैं फिक्स करके आता, रिमोट लोकेशंस पे उनके पास पूरा एंटायर तीन स्टेट्स की सपोर्ट थी। अब मैं जो सपोर्ट थी जिनकी वो भी बता देता हूँ, ओरिएंटल इंश्योरेंस की सपोर्ट थी, उसके बाद आपकी जनरल इंश्योरेंस की सपोर्ट थी, उसके बाद आपकी न्यू इंडिया इंश्योरेंस की सपोर्ट थी। तो तीन इंश्योरेंस कंपनी की ब्रांच सपोर्ट थी इंक्लूडिंग हार्डवेयर सपोर्ट, और वो ब्रांचेस थी तीन स्टेट्स में, हरियाणा, पंजाब और हिमाचल में भाई। तो किसी भी ब्रांच से कोई भी कंप्लेंट आती थी तो मुझे वहां पे फिजिकली जाना पड़ता था। वो आइदर सिस्टम रिलेटेड इशू होता था या एप्लीकेशन रिलेटेड इशू होता था, वो जा जा के फिक्स करके आता था भाई। सुबह चार चार बजे बैग उठा के निकल जाता था, टाइम टेबल देखे ट्रेन का, बस का, पता नहीं कहाँ कहाँ तक मैं गया भाई। वो वो टाइम मेरे कैरियर का मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइम, सिर्फ थाउजेंड रुपीज सैलरी में। वहां से मैंने कैरियर शुरू किया भाई। उसके बाद मैंने वो कैरियर इतनी लगन से, इतने हार्ड वर्क से मैंने कॉलिन मारा है, कीबोर्ड साफ किए हैं मैंने। मैं वो आपको पता है कि वो सीआरटी मॉनिटर्स आते थे, वो उठा उठा के लाता था बस में अगर कहीं खराब हो जाता था तो। तो वो टाइम भी मैंने देखा है भाई। कोई आज ऐसा कुछ नहीं है कि हम चांदी की चम्मच लेके पैदा हुए और सीधा यहाँ पहुंच गए हैं भाई। उस कंपनी में काम करने के टाइम मैंने जो सीखा वो आज मेरे को काम आ रहा है। वहां पे मैं कंपनी ने दो साल के बाद मेरे को जब थोड़ा सा अपर लेवल पे भेजा, जब मैं सिस्टम एडमिनिस्ट्रेशन में आ गया, जब मैं सर्वर लेवल पे काम करने लग गया, तो मुझे डिप्यूट किया गया भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड बेल के अंदर एज एन डिप्यूटेड इंजीनियर, मतलब कि थर्ड पार्टी रोल पे मैं वहां गया और मैंने वहां पे फिर 2007 तक काम किया। 2007 पे जब इंटरनेट आया आया था तो उस टाइम लोग, मतलब उससे पहले आ गया था तो बट एक्सेस मिलना शुरू हो गया था, तो मैं टाइम स्पेंड करना शुरू कर दिया था। तो अपने लेवल पे मैं ओरेकल डीबी इंस्टॉल करना स्टार्ट कर दिया, सीक्वल पे काम करना शुरू किया था, फेसबुक पे 2004 में आ गया था भाई मैं। तो उस टाइम पे वो चीजें मैंने लर्न की, सीखी अपने लेवल पे, कोई सिखाने वाला नहीं था, कोई बताने वाला नहीं था। वहां से मैं इंटरव्यू देता हूँ Trimax infrastructure and services limited के अंदर, जो कि मुंबई बेस्ड कंपनी थी, ओपन इंटरव्यू था, मोहाली में इंटरव्यू आया था। जब इंडिया में हच इंट्रोड्यूस हुआ था, हच की आईटी सपोर्ट में, में के लिए ये इंटरव्यू सिलेक्शन हो रही थी, जो कि contact centre data contact centre मतलब कि बीपीओ बीपीओ के अंदर आईटी डेटा सेंटर के लिए टीम हायर हो रही थी। तो मैं वहां पे सेलेक्ट होता हूँ as an senior system administrator. तो वहां पे मुझे सर्वर एडमिन के रोल पे, विंडोज सर्वर एडमिन के रोल पे मुझे जॉब मिलती है, जो कि मेरी मेरी को सैलरी ऑफर होती है इलेवन थाउजेंड। टू थाउजेंड सेवन की बात कर रहा हूँ तो मैं टू थाउजेंड सेवन से लेके टू थाउजेंड एट तक मैंने अगस्त तक वहां पे काम किया भाई। उसके बाद अगस्त में मेरे को विप्रो से कॉल आती है और विप्रो में मैं सीधा इंटरव्यू देता हूँ, रिमोट इंटरव्यू होता है मेरा, और मुझे गुड़गांव लोकेशन ऑफर की जाती है और मैं गुड़गांव लोकेशन ज्वाइन भी करता हूँ जाके वहां पे। तो वहां ज्वाइन करने के बाद मेरे को जो पैकेज मिलता है भाई वो वो सेवन लाख का पैकेज मिलता है। आप सोच सकते हो कि कितना लंबा जंप मुझे मिला वहां से। तो सेवन लाख के पैकेज पे मैं वहां पे ज्वाइन करता हूँ, टू थाउजेंड टेन की बात कर रहा हूँ। वहां ज्वाइन करने के बाद जो हच की पेरेंट कंपनी थी सर्को ग्लोबल, जो हच का इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेज कर रही थी, पेरेंट कंपनी नहीं कह सकते हम, हच ने अपना सारा का सारा बिजनेस ऑपरेशंस सर्को को आउटसोर्स किया हुआ था। सर्को डायरेक्टली इंडिया में इंट्रोड्यूस नहीं थी, सर्को ने इंटेलीनेट ग्लोबल को टेक ओवर किया था for IT BPO services. Intellinet के रोल पे हम आए थे, इंटेलीनेट को टेक ओवर किया हुआ था सर्को ने। तो बाद में इन दोनों कंपनीज का मर्जर हो जाता है। तो आप मेरा जो फर्स्ट टेन्योर देखते हो असिस्टेंट मैनेजर का, उस टाइम पे इंटेलीनेट आता होता था। उसके बाद फिर सर्को ने जब टेक ओवर करके फुल्ली मर्ज कर दिया था, तो उसके बाद सर्को ग्लोबल इंडिया में इंट्रोड्यूस हो गई थी। तो भाई सर्को में मैंने वो सारे प्लेटफॉर्म्स पे काम किया एक अच्छे लेवल पे, जहां पे मैं as an assistant manager join करता हूँ। वहां पे मैंने मैनेजर की प्रमोशन ली, मैंने सीनियर मैनेजर की प्रमोशन ली, मैं नॉर्थ हेड रहा हूँ वहां पे। उसके बाद मैं इंटरनेशनल प्रोजेक्ट्स में वहां पे रहा हूँ, जहां पे मैंने IT data center, network servers, development, database servers, जिसमें SQL, Oracle, web services, web based servers, cloud servers, virtual servers, VMware, सब पे काम करने का मौका मिला एक बड़ी टीम में, लार्ज लेवल पे, जहां पे हमारे डेटा सेंटर मुंबई, बेंगलोर और यूके में होते थे। तो उस लेवल की एक्सपोजर मिली हमें, हमने काम किया, मैंने टीम को लीड किया। 148 क्लाइंट्स होते थे हमारे पास, 30,000 की सिटिंग होती थी, लाइव एक्सपीरियंस होता था, जहां पे एप्लीकेशन सपोर्ट में हम रहते थे, every time down time calculate होता था मिनटों के हिसाब से, जहां पे उस प्रेशर में हमने काम किया, लर्न किया भाई। नौ साल की जर्नी मेरी वहां पे निकली है। नौ साल की जर्नी के बाद मेरे को प्रमोशन मिलती है भाई उस कंपनी में, जब मैं एग्जिट मोड में था, आप देख सकते हो। तो मैंने यहाँ पे मार्च मार्च से लेके अप्रैल 2016 तक काम किया। जो मेरा लास्ट प्रोजेक्ट था, लास्ट प्रोजेक्ट मेरा था Reliance Jio as an outsource company, Reliance contact centre setup जो किया था वो मैं उस कोर टीम का एक हिस्सा था, के में मैं था, जहाँ पे मैंने बहुत सारे लोगों की हायरिंग की। मेरे अपने जितने भी रिसोर्सेज थे, जो भी मेरे ट्रस्टेड बंदे थे जिन्होंने मेरे साथ काम किया था, सबको मैंने हायर किया। रिलायंस ने बहुत अच्छा पैसा दिया था, तो वहां से एक अच्छी टीम बना के हमने वो प्रोजेक्ट डिलीवर किया। उसके बाद रिलायंस प्लस सरको ग्लोबल में कोई कॉन्फ्लिक्ट आता है, रिलायंस कहता है कि मेरे को उनके रोल पे जाना है, सरको कहते हैं कि हम इसको रिलीज नहीं कर सकते। तो उस कॉन्फ्लिक्ट की वजह से मैंने वो, जबकि मेरा प्रमोशन एजीएम का हो, हो चुका था, जो लेटर मेरे को मिल चुका था, बट मैंने एक्सेप्ट नहीं किया था क्योंकि पॉलिटिक्स की वजह से, किसी भी रीजन की वजह से मैंने वहां से वो क्विट कर दिया। और क्विट करने के बाद सीधा मैं एक्सेंचर ज्वाइन किया। एक्सेंचर ज्वाइन मैंने गुड़गांव किया। एक्सेंचर ज्वाइन करने के बाद विद इन फोर डेज मैं वहां से भी क्विट करके मैं वापस आ जाता हूँ अपने घर। और उसके बाद मैं स्टार्ट करता हूँ भाई डीजीएस, जो कि डीजीएस स्टार्ट की मैंने 2017 में। 2017 में डीजीएस स्टार्ट करने का मतलब आप समझ सकते हो कि मेरे पास प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन का, सर्विस डिलीवरी का एक्सपीरियंस आ चुका था, आईटी का बहुत बड़ा एक्सपोजर आ चुका था। 14-15 साल मैंने इंडस्ट्री में काम किया। उसके बाद जब बंदा घर पे वापस आता है तो आप सोच सकते हो कि एक बार फिर से जीरो से स्टार्ट करना होता है, एक रीस्टार्ट फिर से चाहिए होता है। तो वो रीस्टार्ट आप सोच सकते हो कितना टफ होता है, क्योंकि उस टाइम मैंने घर वालों को भी यही बताया था कि मेरे को चंडीगढ़ से कोई ऑफर मिल गया है, बट एक्चुअल में मेरे पास कोई ऑफर नहीं था। मैं बिल्कुल जॉबलेस हो चुका था। और जॉबलेस होने के बाद मैंने घर में पूरे एक डेढ़ महीने के बाद मैंने बताया कि मेरे पास जॉब नहीं है और मैं कुछ अपना करना चाहता हूँ, कुछ अपना स्टार्ट करना चाहता हूँ। तो वहां से भाई मैंने एक छोटे से ऑफिस से, आप ये पिक्चर्स भी देख सकते हो, छोटे से ऑफिस से स्टार्ट किया मैंने। दस बाई दस के कैबिन से एक बंदा मैंने हायर किया, जिसमें मेरे फादर साहब फायर सेफ्टी इंडस्ट्री से रिलेटेड जॉब में है। मैं पैदा हुआ हूँ वहीं, तो मुझे बेसिक सारी पता थी, बट एडवांस लेवल पे उस उस इंडस्ट्री के अंदर हम क्या कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, तो उसके ऊपर मैंने रिसर्च किया, काम किया। तो हमने भाई डीजीएस को स्टार्ट किया। डीजीएस में हमने कैसे हम कस्टमर सर्विस दे सकते हैं, fire safety related equipment supply करना शुरू किया। बट आपको पता है वहां पे फायर एक्सटिंग्विशर रिफिलिंग शुरू की, भाई धोया मैंने अपनी गाड़ी में रख रख के, हम हजार हजार पाँच सौ पाँच सौ रुपए के लिए गाड़ी का तेल लगा के कस्टमर साइड पे जाते हैं, उनको रिफिल करके साफ करके दोबारा सर्विस सपोर्ट दे के आते हैं, इंस्पेक्शन करने जाते हैं, क्योंकि इंस्टॉलेशन का एक्सपोजर नहीं था तब तक। तो उसके साथ साथ हमने चीजें लर्न की, सीखा। जो मेरे पीएफ का पैसा था मैंने उससे ऑफिस लेके दस हजार में, सिर्फ दस हजार, टेन थाउजेंड में मैंने उसको स्टार्ट किया, क्योंकि मैंने ये बिजनेस स्टार्ट किया था ऑलमोस्ट चार पांच महीने गैप के बाद, क्योंकि जो भी पीएफ था मैंने कुछ मेरी सेविंग में डाल दिया था, उसमें से कुछ मैंने घर खर्च के लिए यूज किया। सिर्फ टेन थाउजेंड से मैंने दोबारा से स्टार्ट किया जीरो से। आप सोच सकते हो मैंने एटीन लाख के पैकेज से ड्रॉप करके फिर से जीरो से स्टार्ट किया, जहां पे मेरी अर्निंग जीरो थी, टेन थाउजेंड की इन्वेस्टमेंट डाल के मैंने सिर्फ। आप बोलोगे सर एटीन थाउजेंड जो एटीन लाख का जो पैकेज था उससे क्या किया भाई, उससे मैंने अपना घर बनाया, अपने फादर के साथ सपोर्ट किया मैंने, मैंने ईएमआई पे की, वो घर बनाया मैंने। मेरे को मेरा घर बन चुका था, मुझे उस टाइम तक कोई टेंशन नहीं थी। तो मुझे उस टाइम कोई टेंशन नहीं थी, तो मैं अपना एक नया स्टार्ट कर सकता था। मेरे पास घर में गाड़ी थी भगवान की दया से, मेरा बैंक लोन क्लियर हो चुके थे, तो मैं स्टार्ट कर सकता था। तो मैंने वो स्टार्ट लिया, स्टार्ट लिया और फिर से स्टार्ट किया और एक अलग इंडस्ट्री में स्टार्ट किया, एक अलग चैलेंज को एक्सेप्ट किया मैंने। तो घबराया नहीं वहां से। मैंने आईटी इंडस्ट्री को छोड़ के मैंने फिर अलग स्टार्टअप किया। वहां पे स्टार्टअप करने के बाद हम कहाँ पहुंचे? हम पहुंचे एक मुकाम पे जहां पे चीजों को हमने लर्न करना शुरू किया, इंफॉर्मेशन गैदरिंग शुरू की। हमने देखा कि कैसे गवर्नमेंट प्रोसीजरल काम होते हैं, स्पेशली इस इंडस्ट्री में गवर्नमेंट नॉर्म्स क्या कहते हैं, हमारे सेफ्टी नॉर्म्स क्या हैं रिलेटेड टू फायर, हमने उनको स्टडीज किया, उसको कंक्लूड किया। गवर्नमेंट अप्रूवल्स कैसे मिलती हैं, कौन सी इंडस्ट्रीज में, कौन से कमर्शियल बिल्डिंग्स में क्या सेफ्टी के इक्विपमेंट्स लगे होते हैं, उसके लिए क्या प्रोसीजरल होते हैं, क्या गवर्नमेंट अप्रूवल्स लगती है, फायर के एनओसीज कैसे मिलते हैं, उस पर सारा स्टडी करके हमने टीम बनाई। धीरे धीरे हमने उस लेवल का काम करना शुरू किया और हम उस इंडस्ट्री में आज भगवान की दया से 17 से लेके आज कम से कम सात से आठ साल, हम सात साल अप्रोक्सीमेटली हमें हो चुके हैं। और आज उस इंडस्ट्री में हमारा एक अच्छा ब्रांड है, अच्छा नाम है, जहाँ पे एनुअल हमारी टर्नओवर अप्रोक्सीमेटली फाइव सी आर, पाँच करोड़ के आसपास है। जीरो से स्टार्ट किया, जिसका कुछ भी नॉलेज नहीं था, हमने एक ब्रांड सेटअप किया भाई, वहां पे हमने उसमें काम किया। तो जो लोग कहते हैं ना कि बेवकूफ बना के पैसा कमाने आए, तो भाई भगवान की दया से पैसे की कमी नहीं थी कभी भी। पैसा मेहनत से कमाया है, जीरो से स्टार्ट करके कमाया है। तो पैसे की कमी ना ही तो कभी जॉब में रही, ना ही बिजनेस में आने के बाद रही, ना ही मैंने कभी किसी से पैसा लिया, अपने दम पे कमाया, अपनी मेहनत से कमाया, अपने एफर्ट से कमाया। वो डीजीएस जो आज स्टेबिलिटी की ओर जा रही थी, तो हमने जब देखा 2021 में कि हम अपना पैशन पूरा कर सकते हैं, हम अपना जो पैशन है, जो अंदर की आग है, जो ललक है, उसको आगे कंटिन्यू कर सकते हैं। तो भाई मैंने एक नया स्टार्टअप किया है, दायरा टेक्नोलॉजी। तो दायरा टेक्नोलॉजी को जब स्टार्ट किया तो दाम्या ग्लोबल सर्विसेज मेरी बड़ी बेटी, मेरी डॉटर के नाम पे है और दायरा टेक्नोलॉजी मेरी छोटी डॉटर के नाम पे है। तो हमने एक सेकंड कंपनी स्टार्ट की जहां पे मैंने अपना आईटी का पैशन शुरू किया। वहां पे मैंने चार से पांच लोगों की टीम बनाई, जिसमें हमने ग्राफिक्स डिजाइनिंग, उसके बाद video editing, web designing, web development, then digital marketing, तो ये सर्विसेज स्टार्ट की। क्लाइंट सर्विसेज में हम गए, बट आपको पता है कि इनिशियली काम मिलना कितना टफ होता है, काम मिलने के बाद इंडियन क्लाइंट से पैसा निकलवाना कितना टफ होता है। तो वो जर्नी हमारी चल ही रही थी। तो 2022 की तरफ जब हम बढ़ रहे थे तो भाई हमने देखा कि क्यों ना हम अपने प्लेटफॉर्म बनाएं, अपने प्लेटफॉर्म को टारगेट करें, वहां से हम अर्निंग निकालना शुरू करें रादर देन कि क्लाइंट्स को सर्विसेज दें हम। तो वहां से हमने भाई सतीश भाई का एक दिन वीडियो देखा कि कोई वेब स्टोरी नाम की भी सर्विसेज हैं जो गूगल की तरफ से है। हमने Web stories को ट्राई करना शुरू किया, Web stories को ट्राई किया। ट्राई करने के बाद की जर्नी आप लोगों ने देखी है, कितनी ब्यूटीफुली वो जर्नी हमने गो थ्रू की है, हमने वो जर्नी आगे बढ़ाई है। तो भाई ऐसे ही आपको सिखाने के लिए नहीं आया हूं, ऐसे ही आपको मैं बताने के लिए नहीं आया हूं। ये ये जर्नी यहां तक आई है तो उसके पीछे सोलह सत्रह साल की मेहनत है भाई, एक्सपीरियंस है। आप मेरे पे ट्रस्ट कर रहे हो ना, वो ट्रस्ट ऐसे ऐसे ही नहीं गया है, वो ट्रस्ट ऐसे नहीं बनता। कोई भी आपको एक बंदा आके बोलने लग जाए और सिखाने लग जाए तो वो ट्रस्ट ऐसे नहीं बनता है भाई, बिल्कुल भी नहीं बनता। आज मैं आपको बताता हूँ कि जो हमने फर्स्ट वेब स्टोरी ट्राई की थी तो हमारा जो फर्स्ट प्लेटफॉर्म था, मैंने वो सतीश भाई की वीडियो पे भी दिखाया है और मेरे पुरानी वीडियोस में भी देख सकते हो जाके। हमारे फर्स्ट वेबसाइट के ऊपर हमारे को जो हमने दो तीन वेबसाइट्स बनाई थी उसमें से जो हमारा फर्स्ट प्लेटफॉर्म चला था उस पर हमने थ्री थाउजेंड डॉलर निकाले थे। हमने सेकंड प्लेटफॉर्म पे फोर थाउजेंड डॉलर निकाले थे। उसके बाद हमने नेक्स्ट प्लेटफॉर्म बनाया था उस पर एट थाउजेंड डॉलर निकाले थे। और अभी हम कंटिन्यूस पीछे आपने कम से कम छह से सात महीने की हमारी जर्नी देख ली है तो more than ten thousand average ten thousand dollar हम Web stories से अर्न कर रहे हैं, अर्न कर रहे हैं। और फिफ्टी हमने अर्न किया था और इस टाइम आज क्या डेट है, ट्वेंटी सेवन्थ, अभी भी हम इसको क्रॉस कर चुके हैं। कोर अपडेट के बाद भी उस मंथ में हम ट्वेल्व थाउजेंड हिट कर रहे हैं, मोर देन ट्वेल्व थाउजेंड हिट कर रहे हैं। तो आप आइडिया लगा सकते हो भाई। और भगवान की दया से मेहनत से कमाया है। और ये इंफ्रास्ट्रक्चर, ये ऑफिस टूर देखिए आप, ये ऑफिस टूर, ये एक एक चीज कमाई है, मेहनत के पैसे से कमाई है, एक एक चीज को हमने जोड़ा है, कमाया है, मेहनत करके कमाया है। और वो मेहनत की है ना तो एक मुकाम पे पहुंचे हैं। तो उसके बाद मन करता है कि वो एक्सपीरियंस किसी के साथ शेयर करें, वो एक्सपीरियंस किसी को दें कि कल जैसे हम इस जर्नी को फेस करके, लर्न करके, जी के, मेहनत करके, काम करके, चौदह चौदह घंटे काम करके हम यहाँ तक पहुंचे हैं, तो आप लोग भी उस जर्नी में पार्टिसिपेट करें, उस जर्नी में आगे बढ़ें और आप भी लाखों रुपए कमाएं। इस इस स्टैट्स के ऊपर मैं ठोक बजा के कह रहा हूं, ये इंफ्रास्ट्रक्चर जो देखा आपने उसके ऊपर मैं ठोक बजा के कह रहा हूं कि आप भी कमा सकते हैं, आप भी लर्न कर सकते हैं। दस हजार से आप भी दस लाख पे जा सकते हैं भाई। टेन थाउजेंड टू टेन लाख की जो जर्नी है वो आप भी जी सकते हैं, आप भी जी सकते हैं। अगर आपको इस स्टोरी के अंदर एक परसेंट भी, एक परसेंट भी आपको ट्रुथ लगाओ, एक परसेंट भी अगर आपको लगाओ कि मैं इस, इस इंसान पे, इस पर्सन पे ट्रस्ट कर सकता हूं, तो इस चैनल पे रहना भाई, अदरवाइज चैनल ड्रॉप कर देना, क्योंकि आपका जो टाइम है वो सबसे ज्यादा वैल्यूएबल है। अगर आप किसी गलत चैनल पे जाके गलत इंफॉर्मेशन देखेंगे तो वो आपके कैरियर को वेस्ट करता है, आपके टाइम को वेस्ट करता है। आपका टाइम सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लर्निंग के लिए कनेक्ट बनना और एक ट्रस्ट बनना बहुत जरूरी है। जब वो ट्रस्ट बनता है तभी आपके एफर्ट्स ऑन होते हैं, तभी आप एफर्ट्स करते हो, क्योंकि जब आप कोई चीज को करना शुरू करते हैं तो अप एंड डाउन का फेज हमेशा आता है। कभी आपको फेलियर भी मिलेगी, कभी आपको सक्सेस भी मिलेगी। तो उस थ्रू आउट जर्नी में, उस पूरी जर्नी में जो आपके साथ रहेगा, जो आपको मार्गदर्शन करेगा, गाइडेंस देगा, वही आपका सबसे बड़ा वेल विशर होगा। तो यहाँ पे आज एक चीज बता देता हूं मैं, कुछ लोग एक एक स्टेट और दिखाना बहुत जरूरी है। कुछ लोग कह देते हैं कि सर जी जो आप दिखाते हो ये तो सिर्फ आपके जमैकियन डॉलर है। भाई जमैका डॉलर अगर कमाने होते तो भाई हम यहाँ पे, भाई आज मैं आपको वो भी सारी चीजें ईमानदारी से मैं एक बार दिखा देना चाहता हूँ कि यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये यूएसडी डॉलर है भाई। यूएसडी डॉलर में मैं आपको पूरा ऑल टाइम का, ये मेरा, मैंने एक एडसेंस ओपन किया हुआ है ऑल टाइम की, मैं ट्रांजैक्शंस दिखा देता हूँ सारी, और आप उसमें देख सकते हो कि हमने कितना अर्न किया है। 12,600 जो इस मंथ का अभी आपने देख लिया रियल टाइम, लास्ट टू मंथ 8900, उससे पहले आप देख सकते हो 10,000, 10,000, 10,000, 1600, ये सारे आप इस पे ऑन स्क्रीन देख सकते हो और यहाँ पे क्लियरली हाईलाइटेड है यूएसडी। अगर आपको अभी भी डाउट है तो इसको हम रिपोर्ट्स में ले चलते हैं। रिपोर्ट्स में जाके मैं आपको क्लियरली बिल्कुल विदाउट, ये लास्ट टाइम है भाई, इसके बाद हम अर्निंग शो नहीं करेंगे, ये आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, इसके बाद अर्निंग के ऊपर हम बिल्कुल भी बात नहीं करेंगे। ये लास्ट वीडियो है हमारी जो मैं ये शो कर रहा हूँ, ये उनके लिए जवाब है जो डाउट क्रिएट करते हैं। कई बार एक खराब मछली पूरे तालाब को गंदा कर देती है, तो कोई एक आदमी ऐसा हमारे प्लेटफॉर्म पे आके कमेंट डाल देता है और कह देता है ये फेक है, फलाना है, ये है, वो है। तो भाई आज के बाद मैं उसको रिप्लाई नहीं करूंगा, आप लोग रिप्लाई करेंगे उसको। आज के बाद मेरी तरफ से कोई रिप्लाई उसको नहीं जाएगा। तो हम इसको अभी क्या कर लेते हैं, लास्ट थ्री इयर्स कर देते हैं। वैसे तो तीन साल से ये प्लेटफॉर्म नहीं चल रहा है, तो लास्ट थ्री ईयर में आप देख सकते हो इस प्लेटफॉर्म से हमने कितने डॉलर निकाल दिए हैं। अब वो पर्सन यहाँ पे देख ले, पहली बात तो कि सेवेंटी वन थाउजेंड डॉलर। अब आप बोलोगे सर डॉलर है या नहीं है, इसका हमें कैसे पता लगेगा? तो भाई इसका कैसे पता लगेगा, इसको हम एक बार यहाँ से इंडियन रुपीस में भी कन्वर्ट कर लेते हैं, तो भाई साहब को जवाब मिल जाएगा कौन से डॉलर की बात कर रहे हैं, जमैकियन डॉलर की बात कर रहे हैं या यूएसडी अमेरिकन डॉलर की बात कर रहे हैं। तो भाई आप देख सकते हो इस प्लेटफॉर्म पे हमने 59 lakh rupees only from web stories, web stories से अर्न कर लिए हैं, निकाल दिए हैं सिर्फ एक प्लेटफॉर्म से अप्रोक्सीमेटली 60 लाख, क्योंकि अभी, अभी तो गेम चालू है, अभी तो गेम ऑन है, तो हमने 60 लाख रुपए एक प्लेटफॉर्म से निकाल दिए हैं। और ये हमने क्या किया, सिर्फ Web stories से कमाए हैं। और अगर दूसरे प्लेटफॉर्म्स को भी ऐड कर दूं मैं यहाँ पे, तो अप्रोक्सीमेटली अभी तक मैंने एट्टी थाउजेंड डॉलर निकाल दिए, एट्टी थाउजेंड से भी ज़्यादा ही निकाल दिए, सेवेंटीन थाउजेंड के आसपास, आ, उन पे थे, तो अप्रोक्सीमेटली मतलब एट्टी सेवन थाउजेंड डॉलर मैंने निकाल दिए हैं। अगर इसको हम एट्टी सेवन के इंटू I N R करें तो हमारा अप्रोक्सीमेटली 72 लाख के आसपास बनता है, जो Web stories से मैंने पिछले वन ईयर में निकाल दिया है। तो भाई ये फैक्ट्स हैं, ये वो वो मेहनत है, ये एक्सपीरियंस है, ये मेरी वो टीम, छोटी सी टीम जो Web stories पे काम करती है, वो मेहनत है जो कि आज हम इस मुकाम पे पहुंचे हैं। तो आज की वीडियो बनाने का पर्पस सिर्फ यही था कि आप आगे की जर्नी मेरे साथ स्टार्ट करने से पहले या रीस्टार्ट करने से पहले हम ये कह सकते हैं, आप मेरे बारे में जानें, मेरे ऊपर ट्रस्ट बनाएं और ये फालतू की चीज़ों को हम यहीं छोड़ के आगे हम डिटेल में अपने टॉपिक्स को कवर करेंगे। जो आपकी डाउट्स हैं, जो आपके लिए बेस्ट पॉसिबल सपोर्ट बन सकती हैं चीज़ें, जो इन्फॉर्मेशन मैं शेयर कर सकता हूँ, जो चीज़ें मैं आपको गाइड कर सकता हूँ, बता सकता हूँ, सब चीज़ों को लेके हम इस प्लेटफॉर्म पे आएंगे। मैं पॉडकास्ट भी करूंगा उन लोगों के साथ जो रियल टाइम पे वर्क कर रहे हैं। हम मेरे बेस्ट एक्सपोजर के साथ भी आपके साथ आऊंगा, बेस्ट एक्सपीरियंस के साथ कि जो मैं आपको गाइड कर पाऊं। हमें कॉन्ट्राडिक्शन में नहीं जाना है। मैं मैं किसी को रोकता नहीं हूँ, आप जाइए प्लेटफॉर्म देखिए, हर बंदे का अपना स्टाइल है पढ़ाने का, हर बंदे का अपना स्टाइल है बताने का, हर बंदे का अपना स्टाइल है भाई। देखो कुछ मोटिवेटर होते हैं, कुछ कोर टेक्निकल होते हैं, हर पर्सन की अपनी एक कंफर्ट जोन है, अपना एक एक्सपोजर है, एक्सपीरियंस है। वो आपको डिसाइड करना है कि आपको किससे क्या लर्न करना है। तो हमेशा जैसे कहते हैं, आपको लर्न करना है और इंप्लीमेंट करना है और फिर अर्न करना है। एक क्लिक में कभी आपको भी आपकी पॉकेट में पैसे नहीं डाल सकता, कमाना आपको खुद पड़ेगा। ये कड़वा सच है, कमाना खुद पड़ेगा, करके कमाना पड़ेगा, पहले करना पड़ेगा, सीखना पड़ेगा, उसके बाद कमाना पड़ेगा। तो उम्मीद कर रहा हूं आज की जो वीडियो है आपको मेरे साथ कनेक्ट करेगी और नेक्स्ट वीडियो में हम डिटेल्ड Article writing के ऊपर पूरा एक डिटेल्ड वीडियो लेके आएंगे जो माइट भी आपको हेल्प करेगा, जो एक क्रूशियल टाइम चल रहा है इससे निकालने का आपको हेल्प करेगा। और इसके बाद रिक्वेस्ट करूंगा, कभी भी हम अर्निंग की बात नहीं करेंगे, हम इस जर्नी को कंटिन्यू करेंगे, आगे बढ़ेंगे। और इसी उम्मीद के साथ, इसी सपोर्ट के साथ यही रिक्वेस्ट करूंगा, अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, अगर आज की वीडियो अच्छी लगी हो, वो ट्रस्ट बनाओ तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अगर आज की वीडियो आपको बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगा तो डिसलाइक कर देना, कोई भी आपको फोर्स नहीं करता है, आप अपनी मर्जी के मालिक है। तो बस एक ही दुआ करूंगा, मस्त रहिए, खाते पीते रहिए, स्वस्थ रहिए और दबा के काम करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।